दो थे, अब तो वो भी चले गए, सीट बचेगी कि नहीं बचेगी, जिस सीट को राहुल गांधी हार गए, केल शर्मा जित जाएंगे, बिल्कुल जित जाएंगे, अमेठी को राष्टे और अंतराष्टी चमक देने वाला गाधी परिवार और कॉंग्रेस है, आप जिस ब् रिवार और कांग्रेस द्वारा किया गया विकास दिखाई देगा, दोसरी बात, एचल, भी एचल, सेल, टिपल आईटी, मेगापूट पार्क, कागज पेपर मिल, मुंसी गंज हास्पिटल, राजी गांधी पेट्रोलियम इस्चूट, इंद्रा गांधी भीमार इस्चू राहूल गांधी ने इतने सारे काम कर दिये, तो सीट चोड़ कर क्यों भाग गये? हनुमान को छोड़ कर गए, तो आपके राहूल जी पहले ही हनुमान को सौप कर चले गए, हमसे नहीं समल रहा है, हनुमान तुम ही देखो, जो सेवा किया, उसको सेवा का प्रटिपल जिसने मेटी की सेवा की, वो उसका हगदार है, जो आकर के कबजा कर जाए, वो नहीं है जो तेरा रुपया चीले, जो तमाम जुम्ले थे वो नहीं है, एक मैंडब जरा, आपके जो विरोधी हैं वो भी खड़े हैं यहाँ पर, गोविन जी, आज योगी जी ने कहा कि दो ही तरह के लोग हैं, जो मोदी जी को तीसरी बार प्रधान मंत्री बनते वें नहीं देख कर रही है, इनके मरी संकर आयर, आज के 5-6 साल पहले पाकिस्तान गए थे, मरी संकर आयर कांग्रेस के बड़े नेता हैं, पूर मंत्री भी रहे हैं, वो लोगो ने वहां कहा इंटर्व्यू में, पाकिस्तानियों से सिपारिस की, कि हम तो नहीं हरा पार हैं, आप ही कुछ कर हो, यह मरी संकर आयर का बयान है, आंदी रिकार्ड है, यह दिना ही नहीं कर सकते हैं, टक्र हरविंद चतुरवेदी महोदे, इसी तरह, अभी इंगलेंड गए थे, जो यहां से भाग गए, आक्सपोर्ड इन्वर्स्टी के कंटीनम, इन्वर्स्टी उसमें से सभा में नही किरोसिन फैला दी गई, आग लगाने की देर, यह राहूल गांधी के बयान है, ऐसे आदमी को, अगर हम एठी में यह कोड भी कांग्रेस को मिलता है, ति यह भारत का दुरभाग के में इन्वर्स्टी ने किये, पिछले 5 साल में स्मृति इरानी ने क्या किया है, कि आप लो कोका कोला का यहीं से 40 कीलमेटर दूर लगा sher एक भी ब्यक्ति को रोजगार नहीं मिला है यह चैलेंज के साथ मैं टह सकता हूं एक भी ब्यक्ति को रोजगार नहीं मिला है मैं ठीके आप सवाल पूछो आपने जवाब दिया सर देखिए वैसे तो मैं आपके पास आता मेरा सवाल आपसे मैं पूछता अब जब इन्हों ने इंटर्फेर कर दिया तो रुख जाइए पहले एक मिट रुखिए पिंटु यादव जी आपके दो विधायक आपसे क्यों छिटक जनता जवाब चाहती है जनता ने समाजवादी पार्टी को वोट दिया था आपके दो विधायक क्यों छिटके जवाब भारतिय जनता पार्टी के पास तीन हैं EDCBI और Income Tax जिनके डर से किसी को भी सामिल कर लेते हैं अमेठी की परिस्तिती दूसरी है अमेठी विधायक बदल लेते हैं ऐसे नेताओं से जूरी लखेंगे तो कोई भी बदल लेगा एक सेक्ड हाँ क्या करें हैं और दूसरी बात यह चलवा नहीं चलेगा क्योंकि अभी कांग्रेश के उपरत्यासी है वह 15-16 साल परे 40 साल परे बताता है मैं आँ इसने चलावा किया हमेठी के दुर्वेवाल नहीं होता यहां पर समाजवादी पार्टी की हिम्मत नहीं हुई कंडिडेट उताले यह बैसाखी पिचल रहे हैं और उसी कांग्रेश को कलगाली देते थे आज उसी के नीचे बैसाखी बनके चुनाव लड़ रहे हैं इनकी आवकात नहीं है कि एक भी कंडिडेट मेठी और राभरे यह कांग्रेश के महोदे हमसे पूछना चाहते हैं कि जब जरूरत होती है तो सर्मा को ही क्यों भेजते हैं कभी कैप्टन सती सर्मा अमेठी को लूट के जाते हैं तो कभी केल सर्मा को भेजते हैं जबकि यह गलत और इनके विदायक को बताना चाहता हूं पिंट व्यादो इसका ये मतलब तो नहीं है कि समाजवादी पार्टी के विधायकों को भी लगा कि ये राम विरोधी है इनके साथ रहने का फायदा नहीं है जवाब चाहतो मैं जवाब दे रहा हूं 2017 में यही भाजपा कारकरता और मान्य प्रधान मंत्री जी जिनके परिवार की बात कर रहे है उनके उपर आरोप लगाते लगाते ठक गए वेचारी और उन्हीं की वजह से वोट मांगने का जरूरत पड़ गई इसलिए क्योंकि उनको पता है सांसाजी को कि यहां जीतने जीत नहीं होने वाली है हार रहे हैं पूरी तरह से मैं सवाल पूचा उसका जवाब दीचे जंता की तरफ से सवाल आया कि आपके विधाएक इसलियत चले गए और जाते-जाते जएशल राम में निकल रहे हैं और वाशिंग मसीन से जैसे आराम बोलते हैं जैराम बोलते हैं बसाफ के पांटी है नहीं जाते हैं तो मुस्लिम और यादो का ओड़ कड़ जाएगा इसलिए नहीं जाते हैं घॉरी गंध बिधानसभा समाझवादी पार्टी की देन नहीं है ब्यक्तिकत बिधायक जीते थे और आपका चेहरा दिखेगा नहीं तो पीछ दिख रहे हैं कि आप मुझको देखिया जबाब लीजिए फटा फट एक जबाब आपने का